How to run YouTube ads with strategy in 2024 full tutorial आज के इस वीडियो के अंदर बताऊंगा मैं। Adsense Account अपने YouTube से किस तरीके से कनेक्ट कर सकते हैं और Adsense Account से आपके YouTube चैनल पर एड्स किस तरीके से चलेंगे, वो सारा डिटेल आपको आज के इस वीडियो में मिलने वाला है। अगर आप अपने YouTube चैनल को प्रमोट करना चाहते हैं through YouTube ads like this, ये आपको एड्स नजर आ रहे होंगे यहाँ पर, और आपको यहाँ पर ये एड्स नजर आ जाएंगे एंड आपको ये वाले एड्स नजर आ जाएंगे एंड आपको यहाँ पर ये एड्स नजर आ जाएंगे। तो इस तरीके के एड्स अगर आपको चलाने हैं और वीडियो के बीच में जो स्किपेबल एड्स चलते हैं वो एड्स अगर आपको चलाने हैं और अपने YouTube वीडियोस को प्रमोट करना है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। आपको बस इस वीडियो को लास्ट तक देखना है, एक भी स्टेप आपको मिस नहीं करना है। स्टेप बाय स्टेप आपको सारी डिटेल मैं आज के इस वीडियो में देने वाला हूँ। सो अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पर आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, इस सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके एंड बेल आइकन को दबा लेना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले अगर आपको YouTube वीडियोस को प्रमोट करना है तो उसके लिए आपका एक अकाउंट होना चाहिए google ads के ऊपर। आपको गूगल पर आना है और google ads आप लिखकर यहाँ पर सर्च कर देना। इस तरीके से ये google ads आपके सामने आ जाएगा। तो इस पर आपका एक अकाउंट होना चाहिए। अकाउंट बनाना बहुत सिंपल है, आपके जीमेल आईडी से यहाँ पे बन जाएगा। मेरा ऑलरेडी बना हुआ है, मैं यहाँ पर डायरेक्टली इसको साइन इन कर लेता हूँ। यहाँ पर मेरा ये अकाउंट साइन इन हो जाएगा और आपको साइन अप करना है तो मैंने प्रीवियस वीडियोज में बताया हुआ है कि इस पर आपको अकाउंट किस तरीके से बनाना है। तो इस पर आपका जब अकाउंट बन जाएगा, कंप्लीट अकाउंट बन जाएगा, तो फिर आपको चाहिए एक YouTube चैनल। जैसे कि मेरा ये वाला YouTube चैनल आपको यहाँ पे नजर आ रहा है। तो अब आपको क्या करना है, अपने YouTube चैनल को google ads account के साथ आपको कनेक्ट करना है। दो तरीके से आप कनेक्ट कर सकते हैं। आप google ads से डायरेक्टली अपने YouTube अकाउंट को भी कनेक्ट कर सकते हैं और YouTube अकाउंट से भी आप अपने google ads account को भी कनेक्ट कर सकते हैं। दोनों तरीका मैं बताने वाला हूं आपको। तो आपको करना क्या है, सबसे पहले मैं google ads से आप किस तरीके से अपने YouTube चैनल को कनेक्ट करेंगे ये मैं आपको बता देता हूं। तो उसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको टूल्स वाला ये ऑप्शन मिलेगा, आपको इस टूल्स वाले ऑप्शन पर जाना है। इसके बाद आपको डेटा मैनेजर वाला ये ऑप्शन मिलेगा, आपको डेटा मैनेजर वाले ऑप्शन पर जाना होगा। तो डेटा मैनेजर वाले ऑप्शन पर जाएंगे आप तो आपको यहाँ पर मल्टीपल प्लेटफॉर्म्स मिल जाएंगे जो आपको कनेक्ट करने हैं, वो आप यहाँ से कनेक्ट कर सकते हैं। कनेक्ट प्रोडक्ट का ये आपको ऑप्शन मिलेगा, मैनेज लिंक का आपको ये वाला ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पर आपको ये YouTube नजर आएगा, आपको YouTube पर क्लिक करना होगा एंड यहाँ से आपको चैनल आपका नजर आएगा। और अगर आपका चैनल आपको यहाँ पे नजर ना आए तो आपको क्या करना है, यहाँ पर अपने चैनल का नाम सर्च करना होगा। जैसे कि मैं अपना नाम सर्च कर लेता हूँ boxput. अब यहाँ पर आपको ये वाला मेरा चैनल नजर आएगा boxput, तो मैं इसको यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ। इस तरीके से ये मेरा boxput का चैनल है और यहाँ से मैं इसको नेक्स्ट कर देता हूँ। तो नेक्स्ट करेंगे तो आपको ईमेल आईडी मांगेगा, तो आपको अपनी ईमेल आईडी डालनी होगी। जो भी आपकी ईमेल आईडी है जिससे भी आपका अकाउंट बना हुआ है यूट्यूब का, वो जीमेल आईडी आप यहाँ पर डाल देना। तो मैं यहाँ पर अपनी ईमेल आईडी डाल देता हूँ। तो ये मेरी जीमेल आईडी है, यहाँ से मैंने अपनी जीमेल आईडी भी ऐड कर दी। ओके, अब यहाँ से मैं इसको नेक्स्ट कर देता हूँ। नेक्स्ट करने के बाद आपको ये डिटेल्स मांगेगा और आप यहाँ से इसको लिंक वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना। आप लिंक वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो एक you will just successful send a link request to this YouTube channel. अब आपका जो ये लिंक है ये सेंड हो गया है कहाँ पर, आपका जो यूट्यूब चैनल है इसकी जीमेल आईडी पर। तो हम इसकी जीमेल आईडी लॉग इन करेंगे एंड वहां से उस लिंक को वेरीफाई करेंगे। तो हम यहाँ पर जीमेल पर चले जाते हैं और यहाँ से आपको ये you will receive a request to link your YouTube channel to Google ads account, यहाँ पर आपको इस तरीके से ये मिलेगा। तो आपको इसको ओपन कर लेना है। रिव्यू लिंक रिक्वेस्ट का ये ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना होगा। इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो आपका ये जो अकाउंट है ये लिंक हो जाएगा कहाँ, google ads के साथ। तो अब यहाँ पर हम नाम लिख लेते हैं boxput PPC, boxput and then bracket डाल के हम यहाँ पर पीपीसी लिख लेते हैं, यानी कि हम पेपर क्लिक एड्स यहाँ पर चलाने वाले हैं। तो ये इस तरीके से लिखकर और हमें यहाँ पर लिंक कर देना होगा। यहाँ पर ये लिंक का ऑप्शन मिलेगा, आपको लिंक पर क्लिक कर देना है। जब आप लिंक पर क्लिक करेंगे तो ये अकाउंट लिंक सेव्ड आ जाएगा आपको यहाँ पे ये वाला ऑप्शन। अब आप आ जाना यहाँ पर google ads पर और इसको यहाँ से रिफ्रेश कर देना। जब आप इसको रिफ्रेश करेंगे तो आपका यूट्यूब चैनल इसके साथ कनेक्ट हो गया है, जैसे कि आपको यहाँ पर टॉप पे नजर आएगा। एक तो गूगल बिजनेस प्रोफाइल मैंने यहाँ पर कनेक्ट की हुई है और ये मेरा यूट्यूब चैनल भी यहाँ से लिंक हो गया है मेरे इस google ads अकाउंट के साथ। अब इस ये तो मैंने आपको बता दिया कि google ads से आप किस तरीके से कनेक्ट कर सकते हैं। अगर यहाँ से कनेक्ट नहीं होता है, कोई इश्यू आपको आता है, तब आप डायरेक्टली यूट्यूब चैनल से भी इसको कनेक्ट कर सकते हैं। अब वो कैसे करेंगे, तो उसके लिए आपको यूट्यूब पर आना है और यहाँ से प्रोफाइल पर क्लिक करना और यूट्यूब स्टूडियो का ये ऑप्शन मिलेगा, आप इस पर क्लिक कर लेना। इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो आप इस वाले डैशबोर्ड पर आ जाएंगे एंड यहाँ से आपको ये सेटिंग वाला ऑप्शन मिलेगा, आप इस सेटिंग वाले ऑप्शन पर चले जाना। अब सेटिंग वाले ऑप्शन पर जाने के बाद आपको यहाँ से ये चैनल्स वाला ऑप्शन मिलेगा, आप चैनल वाले ऑप्शन पर आ जाना। देन एडवांस सेटिंग का ये ऑप्शन मिलेगा, एडवांस सेटिंग पर आ जाना। इसके बाद आप स्क्रॉल डाउन करना एंड यहाँ से जो मैंने अकाउंट अभी अभी कनेक्ट किया है ये आपको यहाँ पे नजर आ जाएगा और ये लिंक मेरा अकाउंट यहाँ से हो चुका है। अब यहाँ से अगर आपको आपका लिंक नहीं होता तो अब यहाँ से आपको google ads अकाउंट लिंकिंग का ये ऑप्शन मिलेगा, आपको लिंक अकाउंट का ये ऑप्शन मिलेगा। यहाँ से आप इस पर क्लिक करना, यहाँ पे एंटर अ लिंक नेम, तो आप नाम लिख देना, जैसे मैंने boxput पीपीसी लिखा है। उसके बाद आपको ये google ads कस्टमर आईडी डालनी होगी। अब ये आईडी आपको कहाँ मिलेगी, तो आपको अपने google ads अकाउंट पे आना है। ये जो टॉप पर आपको आईडी नजर आ रही है, ये आईडी आप यहाँ से कॉपी कर लेना और आप जाकर इस आईडी को यहाँ पर पेस्ट कर देना और उसके बाद आपको ये डन का ऑप्शन मिलेगा, आप यहाँ से डन कर देना। जब आप ये करेंगे तो आपका google ads अकाउंट यहाँ पर कनेक्ट हो जाएगा। तो इन दोनों तरीके से आप अपने google Ads अकाउंट को अपने फेसबुक अकाउंट के साथ लिंक कर लेना, सबसे पहला स्टेप यही है। अब आपको यहाँ पर एड्स रन करने होंगे। अब एड्स किस तरीके से रन करेंगे, आप अपने YouTube वीडियोस को किस तरीके से प्रमोट करेंगे, YouTube ads किस तरीके से चलाएंगे, तो उसके लिए आपको आ जाना है google ads पर और आपको ये क्रिएट का ऑप्शन मिलेगा, कैंपेन का ऑप्शन मिलेगा। आप क्रिएट के ऑप्शन पर क्लिक करना, कैंपेन के ऑप्शन पर क्लिक करना, यहाँ से आपको ये वाले ऑप्शन मिलेंगे। आप create a campaign without a goal वाला ये ऑप्शन मिलेगा आपको, इस पर आप क्लिक कर देना, स्क्रॉल डाउन करना और आपको ये वीडियो वाला ऑप्शन मिलेगा, आप यहाँ से वीडियो पे क्लिक कर देना। जब आप वीडियो पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर सिलेक्ट अ कैंपेन सब टाइप, तो यहाँ पर वीडियो व्यूज आपको चाहिए या एफिशिएंट रीच चाहिए, टारगेट फ्रीक्वेंसी चाहिए, नॉन स्किपेबल रीच चाहिए, ड्रिवन कन्वर्सेशन, तो ये सारे जो ऑप्शंस हैं ये सारे ऑप्शंस आप ले सकते हैं। यूट्यूब सब्सक्रिप्शंस एंड इंगेजमेंट्स अगर आपको चाहिए तो वो भी आप कर सकते हैं। मोस्टली जो लोग होते हैं वो यूट्यूब वीडियोस पर व्यूज लेना चाहते हैं, तो इस पर ही हमें यहाँ पर टिक रहने देना है। इसके बाद आपको स्क्रॉल डाउन करके ये कंटिन्यू का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। इस पे क्लिक करने के बाद ये नेक्स्ट पेज पर ले जाएगा। अब यहाँ से आपको अपनी एड लगानी है, तो कैंपेन का नाम आ गया है वीडियो व्यूज, तो हम यहाँ से वीडियो व्यूज ही इसको रहने देते हैं। बिड Strategy में हमने यहाँ पर टारगेट सीपीवी लिखा हुआ है, कॉस्ट पर व्यू, यानी कि आपकी कॉस्ट तब कटेगी जब व्यू आएगा। अब यहाँ से बजट एंड डेट्स आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके अंदर मैं यहाँ पर डेली बजट्स आप लगा लेना। यहाँ पर मैं कैंपेन का टोटल बजट जो है वो 2000 यहाँ पर सिलेक्ट कर देता हूँ और यहाँ पर स्टार्ट डेट आपकी 8 मई 2024 हो जाएगी। एंड डेट आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं अगर आप करना चाहते हैं तब उस केस में। उसके बाद आपको नीचे आना है, नेटवर्क का ऑप्शन मिलेगा। जितने भी पार्टनर्स हैं यूट्यूब के, गूगल के, वो सारे पार्टनर्स आपको यहाँ पे मिलेंगे। आप इस पर क्लिक करना एंड यहाँ से आपको मिल जाएगा। यूट्यूब पर तो आपकी एड्स चलेगी ही चलेगी। उसके बाद अगर आप गूगल टीवी पर चलाना चाहते हैं तो वो भी हो सकता है। Video partner on Google display network, so जो मोबाइल एप्स होते हैं, जो गूगल के पार्टनर्स हैं, उस पर अगर आपको ऐड दिखाने हैं तो आपको इस पर टिक करना होगा। इसके बाद आपको कौन सी कंट्री में अपनी वीडियो को दिखाना है, ऑल कंट्रीज एंड टेरिटरीज, या अगर आपकी कोई स्पेसिफिक कंट्री है तो आप उसको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना। अब आपकी वीडियो की लैंग्वेज क्या है, तो यहाँ मेरी वीडियो की लैंग्वेज हिंदी है, सो यहाँ पर मैं हिंदी ऑडियंस को टारगेट करूंगा। इस तरीके से अगर आपकी कोई पंजाबी है, मराठी है, गुजराती है, तो आप यहाँ से अपनी लैंग्वेज सिलेक्ट कर लेना। अब सबसे इंपॉर्टेंट है रिलेटेड वीडियोस। ये रिलेटेड वीडियोस का ये जो ऑप्शन है ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, इस पर हमें टिक करना है। अब यहाँ से आपको रिलेटेड वीडियोस पर क्लिक करना होगा। अब इसका क्या मतलब है, देखिए आपकी एड यहाँ पर चलेगी, बट यहाँ सजेशंस में आपको और वीडियोस आप अपनी खुद की ऐड कर सकते हैं। अब वो कैसे, सपोज आपने जो एड लगाई यहाँ पर उसका तो पैसा डिडक्ट करेगा गूगल एड, बट ये जो रिकमेंडेशंस हैं ये आप बिल्कुल फ्री में दे सकते हैं, इसका कोई भी पैसा, इसका कोई भी चार्जेस google ads नहीं लेता। तो यहाँ पर आपको अपना चैनल का नाम लिख देना boxput, तो आपका चैनल आ जाएगा और आपकी वीडियोस यहाँ से आपको मिल जाएंगी। जैसे कि आपको यहाँ पर वीडियोस आपकी नजर आ रही हैं तो ये वीडियोस आपकी मिल जाएगी। या आप कोई स्पेसिफिक टाइटल डालना चाहते हैं तो उस टाइटल से भी आपकी वीडियो यहाँ पर निकल के आ जाएगी। जैसे कि ये वाली वीडियो है तो हम इस वाली वीडियो को सिलेक्ट कर लेते हैं, और अगर आपको वीडियो चाहिए सो आप यहाँ से और वीडियोस ले सकते हैं, गेट ये वाली वीडियो ले सकते हैं, और वीडियोस लेनी है तो यहाँ से आपको जितने भी वीडियोस आप लेना चाहते हैं वो सारे वीडियोस आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। चार वीडियोस मैं यहाँ पर सिलेक्ट कर लेता हूँ जिससे कि ये थोड़ा अच्छा सा लगे। तो यहाँ से मैंने ये चार वीडियोस सिलेक्ट कर लिए। ओके, अब यहाँ से एक वीडियो और रहता है तो मैं ये वाला ले लेता हूँ। तो ये चार वीडियोस यहाँ पर आ जाएंगे, इस तरीके से रिकमेंडेड हो जाएगा। अब मेरी जो मेन एड है वो ऊपर चलेगी और नीचे रिकमेंडेड में ये वाली वीडियोस नजर आ जाएगी। जितना जो भी व्यूअर इस एड को देखेगा उसके नीचे आपको ये चार वीडियोस नजर आएगी। फिर आपको यहाँ से डन कर देना है एंड इस तरीके से आपकी वीडियोस आपको नजर आएगी। अब यहाँ पर मल्टी फॉर्मेट एड्स, अब मल्टी फॉर्मेट एड जैसे कि मैंने अभी आपको बताया डिफरेंट डिफरेंट तरीके की एड चलती हैं, तो आप इस पर टिक रहने देना। अब एड ग्रुप की बात करते हैं। एड ग्रुप का मतलब होता है कि आप एड ग्रुप बना रहे हैं। अब वीडियो व्यू का जो एड ग्रुप बनेगा, अब जैसे कि उसके अंदर काफी सारी चीजें आ जाती है, जैसे कि जो भी आपकी वीडियो को देखता है उसकी एज आप सिलेक्ट कर सकते हैं, कितने से कितने एज तक के मेंबर्स को आप दिखाना चाहते हैं, कौन सी लोकेशन पे दिखाना चाहते हैं, स्पेसिफिक कौन सी कंट्री के अंदर दिखाना चाहते हैं, वो सारा आप एड ग्रुप के अंदर सिलेक्ट कर सकते हैं। आप मल्टीपल एड ग्रुप्स बना सकते हैं, यानी कि दो तीन चार एड ग्रुप आप यहाँ से इजीली बना सकते हैं। तो अब यहाँ से हम एक एड ग्रुप बना लेते हैं। एड ग्रुप ये हो जाएगा। हमने यहाँ पर एड ग्रुप का वीडियो व्यूज ही नाम रखा है, कोई चेंजेस नहीं किया। आप करना चाहते हैं तो कर लेना। अब यहाँ पर डेमोग्राफिक, अब यहाँ पर डेमोग्राफिक आपको क्लिक करना है एंड यहाँ से आपको जेंडर क्या है तो आप यहाँ से फीमेल मेल अननोन अननोन पर हटा दो। तो यहाँ से फीमेल एंड मेल दोनों देख, देख सकते हैं। अगर सिर्फ आपका प्रोडक्ट ब्यूटी प्रोडक्ट है जिसपे आप यूट्यूब पर वीडियोस डालते हैं तो आप फीमेल कर लेना, मेल से रिलेटेड है तो मेल कर लेना। एज क्राइटेरिया आप जो भी रखना चाहते हैं वो एज क्राइटेरिया रख लेना। मैं 18 से 24 हटा देता हूं और ये एज क्राइटेरिया रख लेता हूं। ओके, अननोन में यहाँ से हटा देता हूं। उसके बाद पेरेंटल स्टेटस आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं, अननोन हटा के नॉन पेरेंट हटा के सिर्फ पेरेंट्स पर क्लिक कर सकते हैं। हाउस होल्ड इनकम किस जिसने अपनी बताई हो वो आप यहाँ से सिलेक्ट करके अननोन पर भी रहने दे सकते हैं। तो इस तरीके से आपके डेमोग्राफ जो भी है वो सिलेक्ट कर सकते हैं। ऑडियंस सेगमेंट का ये ऑप्शन मिलेगा, फिर आप इस पर चले जाना और यहाँ से आप ऑडियंस सेगमेंट सिलेक्ट कर सकते हैं। ऑडियंस सेगमेंट में आपका जो वीडियो है वो किस टॉपिक से रिलेटेड है तो आप ब्राउज भी यहाँ से कर सकते हैं और यहाँ से सर्च भी कर सकते हैं। अब जैसे कि हमारा जो है वो सोशल मीडिया रिलेटेड है तो आप सोशल मीडिया पर यहाँ पर क्लिक करेंगे तो इस पर्टिकुलर कैटेगरी को अगर आप सिलेक्ट करेंगे तो इसके इंप्रेशंस आप देख सकते हैं फाइव बिलियन से लेकर टेन बिलियन तक यहाँ पर इंप्रेशंस मिलेंगे। और अगर आप दूसरी कैटेगरी को लेना चाहते हैं तो इस पर भी आपको यहाँ पर चेक करना है तो आप वो भी चेक कर सकते हैं। टेन बिलियन से वन ट्रिलियन तक यहाँ पर इंप्रेशंस मिलते हैं अगर आप इसमें जाते हैं। टेक्नोलॉजी अगर आप देना चाहते हैं तो टेक्नोलॉजी पर भी जा सकते हैं। तो जिस टॉपिक से भी रिलेटेड आपका कंटेंट है उस टॉपिक से रिलेटेड आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना होगा। तो यहाँ पर मैं सोशल मीडिया ऐड कर देता हूँ, तो ये सोशल मीडिया ऐड हो गया हमारा। अब यहाँ से हम नीचे आएंगे एंड यहाँ पर कीवर्ड आपको यहाँ पर मिलेगा, तो आपको इस पर क्लिक करके अपने कीवर्ड्स ऐड करने होंगे। एंटर रिलेटेड वेबसाइट, आप यहाँ पर अपनी वेबसाइट भी डाल सकते हैं, जो भी आपकी वेबसाइट है उसका लिंक आप यहाँ पर डाल सकते हैं। ओके, एंड उसके बाद स्क्रॉल डाउन करना, टॉपिक्स का ऑप्शन मिलेगा, आप यहाँ पर अपने टॉपिक्स डाल सकते हैं। प्लेसमेंट सबसे इंपॉर्टेंट होने वाला है। प्लेसमेंट में आप अपनी एड्स कहाँ कहाँ पे दिखाना चाहते हैं।
अब YouTube चैनल पर, YouTube वीडियोस पर, वीडियो लाइनअप्स पर या वेबसाइट पर जहां पर भी दिखाना चाहते हैं वो ऑप्शंस आपको यहां पर मिल जाएगा। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि आपका अगर कोई कॉम्पिटिटर्स है, जैसे कि मेरा ये वाला चैनल है, मेरे चैनल के काफी सारे कॉम्पिटिटर्स होंगे, उन चैनल्स पर अगर मुझे अपने वीडियोस दिखाने हैं तो वो भी मैं दिखा सकता हूं। अब वो कैसे दिखाएंगे, तो उसके लिए आपको यहाँ पर उस चैनल का पर्टिकुलर नाम लिखना होगा। मैं लिख देता हूँ Earn Money Online से रिलेटेड मैं यहाँ पर चैनल फाइंड कर लेता हूँ। अब यहाँ पर बहुत सारे चैनल्स मुझे मिल जाएंगे। जैसे कि आपको यहाँ पर ये वन के प्लस चैनल्स हैं, तो आप उनके चैनल्स को भी ले सकते हैं। ये सिलेक्ट करके इस चैनल को, इस चैनल को, इस चैनल को, या आप कोई पर्टिकुलर वीडियो लेना चाहते हैं तो वीडियोस पर भी सिलेक्ट करके इस तरीके से उस पर्टिकुलर वीडियो को भी सिलेक्ट कर सकते हैं जिस पर आपको अपनी एड दिखानी है। तो यहाँ पर इस तरीके से हमने प्लेसमेंट लगा ली। ओके, अब यहाँ से हम नीचे आएंगे। अब यहाँ पर योर YouTube वीडियो, अब आपको यहाँ पर अपनी खुद की वीडियो डालनी है जिस पर आपको एड लगानी है। तो हम यहाँ पर सर्च कर लेते हैं boxput. इस पर हमें ये वाली एक वीडियो है एग्जाम्पल के लिए। वैसे तो आप शॉर्ट वीडियो रखना, बट हम एग्जाम्पल के लिए एक लॉन्ग वीडियो ले लेते हैं। तो ये वीडियो यहाँ पर इस तरीके से शो होगी। Video longer than three minute don't usually perform as well as shorter videos. अब यहाँ पर ये आ रहा है, तो इसका मतलब ये है कि अगर आपकी लॉन्ग वीडियो है तो वो स्किपेबल एड्स में चली जाएगी, बट अगर आपकी शॉर्ट वीडियो है तब वो अच्छा परफॉर्म करती है। ओके, अब यहाँ से आपको फाइनल यूआरएल डालना होगा। तो फाइनल यूआरएल के अंदर आपको क्या करना है, अपने YouTube चैनल का लिंक आप यहाँ पर डाल सकते हैं। इस तरीके से आपको कॉपी करना है लिंक और यहाँ पर आपको अपने YouTube चैनल का लिंक आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं इस तरीके से। अब इसमें आप पाथ भी डाल सकते हैं, Website Traffic से रिलेटेड है तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं फ्री वेबसाइट और यहाँ पर पाथ सेकंड में ट्रैफिक। इस तरीके से आप यहाँ पर पाथ भी डाल सकते हैं और लॉन्ग हेडलाइंस आप यहाँ से डाल सकते हैं। मैं यहाँ पर boxput ही डाल देता हूँ और डिस्क्रिप्शन में मैं Website Traffic डाल देता हूँ एग्जाम्पल के लिए, जस्ट आपको दिखाने के लिए कि आप क्या क्या यहाँ पर डाल सकते हैं। आपको अच्छा सा हेडलाइन बनाना है, अच्छा सा डिस्क्रिप्शन बनाना है, तब आपको यहाँ पर ऐड लगाना होगा। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा ऐड कुछ इस तरीके से ये आपको नजर आएगा। स्किपेबल एड्स है क्योंकि मैंने फुल वीडियो डाली हुई है। पंद्रह सेकंड से कम का अगर वीडियो है आपका तो यहाँ पर अच्छा परफॉर्म ये करेगा। इसके बाद आपको नीचे आना है और सीपीवी पर व्यू आप कितना बिडिंग लगाना चाहते हैं, तो जीरो पॉइंट टेन आप हम यहाँ पर रुपीज लगाएंगे। अब इसके बाद आपको यहाँ से क्रिएट कैंपेन पर क्लिक कर देना। सिलेक्ट डेट आप यहाँ पर आठ तारीख से ही चलेगी और एंड डेट, एंड डेट हम यहाँ पर कर देते हैं सपोज पंद्रह तारीख। तो ये या आप सिर्फ टू वीक डायरेक्टली यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं और उसके बाद आप यहाँ से इसको क्रिएट कैंपेन पर क्लिक कर देना। जब आप क्रिएट कैंपेन पर क्लिक करेंगे और अगर आप यहाँ पर चैनल ऐड करना चाहते हैं सो हम यहाँ से और चैनल्स भी ऐड कर सकते हैं, जैसे कि आपको यहाँ पे नजर आ रहा होगा। इस तरीके से आपको और चैनल्स ऐड करने के लिए रिकमेंडेशन मांग रहा है तो आप वो यहाँ पर ऐड कर देना। उसके बाद आप यहाँ से इसे हटाकर और नीचे आ जाना एंड देन आप यहाँ से इसको क्रिएट कर देना। जब आप क्रिएट करेंगे तो आपका कैंपेन बिल्कुल रेडी हो जाएगा। कंफर्म इट्स यू. अब यहाँ से कंफर्मेशन मांगेगा एंड आपको यहाँ से इसको कंफर्म करना होगा। जैसे ही आप कंफर्म यहाँ पर करेंगे तो आपका कैंपेन ये है जो वो स्टार्ट हो जाएगा और आपका जो वीडियो है वो प्रमोशन पे लग जाएगा।
और आपको व्यूज आने स्टार्ट हो जाएंगे आपके YouTube चैनल के ऊपर। तब आपको करना क्या है, अपने YouTube चैनल क्रिएट करना है, 10 वीडियोस आपको पब्लिश करनी है और उन 10 वीडियोस को आपको प्रमोट करना है थ्रू google ads. एंड जब आप यहां से प्रमोशन करना स्टार्ट करेंगे तो 100% आपको 1000 सब्सक्राइबर्स, 400 घंटे वॉच टाइम आपको विद इन अ मंथ आपको इजीली मिल जाएगा। एंड उसके बाद आपको क्या करना है, अपने गूगल Adsense account को कनेक्ट करना होगा अपने YouTube चैनल के साथ। अब जैसा कि मैं आपको दिखा देता हूं, ये मेरा गूगल एडसेंस का अकाउंट है। मैंने यहाँ पर ये एडसेंस फॉर YouTube का ये ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ से आपका रिपोर्ट आपको मिलना स्टार्ट हो जाएगा, पेमेंट्स आपको यहाँ से दिखने स्टार्ट हो जाएंगे। आप गूगल Adsense account बनाना बहुत ईजी है, जीमेल अकाउंट चाहिए उसके लिए। आपका YouTube चैनल जिससे बना हुआ है उसी जीमेल अकाउंट से आप अपना गूगल एडसेंस का अकाउंट बना लेना और अपने गूगल एडसेंस के अकाउंट को कनेक्ट कर लेना अपने YouTube चैनल के साथ। जब आप कनेक्ट कर लेंगे तो आपको ऐड दिखाने के बाद आपको ऑनलाइन अर्निंग यहाँ से मिलनी स्टार्ट हो जाएगी। अब जैसे कि अर्न वाला ये ऑप्शन है, अर्न वाले ऑप्शन पर चले जाना, आपको चार पांच तरीकों से यहाँ पर अर्निंग मिलना स्टार्ट हो जाएगी। और YouTube पार्टनर प्रोग्राम ऑप्शंस ये आपको मिल जाएगा, आपका एडसेंस फॉर YouTube ये आपको यहाँ पर मिल जाएगा। अब यहाँ पर आने के बाद अर्न वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपका जब कनेक्ट नहीं होगा तो यहाँ से आपको ये ऐड करने का ऑप्शन मिलेगा, आपको ऐड पर क्लिक करना है। ऐड पर क्लिक करने के बाद आपको अपने गूगल Adsense account की डिटेल्स को डालना है अपने YouTube चैनल पर और आपका गूगल Adsense account कनेक्ट हो जाएगा। मैंने ऑलरेडी कनेक्ट किया हुआ है इसीलिए मैं यहाँ पर कनेक्ट करके नहीं दिखा रहा हूँ, बट अगर आपको इशू आता है अपने YouTube चैनल को Adsense account में कनेक्ट करने में तो आप मुझे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं इंस्टाग्राम पर, टेलीग्राम पर और व्हाट्सएप पर। मैं आपकी हेल्प करने की पूरी कोशिश करूंगा और आपको गाइड करने की भी पूरी कोशिश करूंगा। तो इस तरीके से आप अपने गूगल Adsense account को भी कनेक्ट कर सकते हैं और अपने YouTube चैनल को प्रमोट भी इस तरीके से कर सकते हैं। बहुत सिंपल स्टेप है। आपको YouTube वीडियोस ऐड किस तरीके से लगानी है मैंने बताने की कोशिश की है, अपने गूगल एडसेंस को YouTube चैनल के साथ किस तरीके से कनेक्ट करना है वो भी बताने की कोशिश की है। आई होप आपको सारी डिटेल समझ में आ गई होगी। अगर आपको सब कुछ समझ में आ गया है तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर जरूर कर लेना। आप लोग वीडियोस को लाइक नहीं करते हो, मैं डिमोटिवेट हो रहा हूं। अगर आप मेरे वीडियोस को लाइक करेंगे तो मैं और अच्छा अच्छा कंटेंट आपके लिए लेकर आने की कोशिश करूंगा। सो अब आप लोगों से मैं मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पर आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके एंड बेल आइकन को जरूर दबा देना। Thank you so much for watching this video. Thank you.